नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV और मैं हूं आपके साथ वक्ता। खबरों की खबर में आपका स्वागत है। खबरों की खबर में आज बात होगी एक बड़ी साजिश की, एक बड़े और खतरनाक प्लान की, जिसे पीएम मोदी को निशाना बनाकर किया गया था। लेकिन ईश्वर की कृपा रही कि ये साजिश विफल हो गई। पंजाब में अगले साल चुनाव होने वाले हैं, जहां राजनीतिक दलों की रस्साकसी जारी है। कांग्रेस की पहले से सरकार है, चरणजीत सिंह चन्नी सीएम हैं, तो वहीं आम आदमी पार्टी और बीजेपी यहां चुनाव की तैयारी में लगी है। एक तरफ जहां कांग्रेस सत्ता को बचाने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है, तो वहीं आम आदमी पार्टी रैली पर रैली कर रही है। पंजाब बीजेपी कांग्रेस भी पूरी कोशिश में जुटी है। वहीं पहली बार पीएम मोदी पंजाब चुनाव 2022 के मद्देनजर फिरोजपुर में चुनावी रैली करने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही एक खतरनाक प्लान को अंजाम दिया गया और जिसने भी इस खतरनाक प्लान के बारे में सुना दंग और हैरान रह गया। पीएम नरेंद्र मोदी फिरोजपुर में चुनावी रैली करने वाले थे। इसके लिए वो विमान से बठिंडा पहुंचे, जहां से उन्होंने हेलीकॉप्टर से हुसैनीवाला स्थित नेशनल मार्टियर्स मेमोरियल जाना था। वहां उन्हें राष्ट्रीय शहीद स्मारक में बलिदानी क्रांतिकारियों भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को श्रद्धांजलि अर्पित करनी थी। साथ ही कई योजनाओं का शिलान्यास भी करना था। लेकिन बारिश और विजिबिलिटी कम होने के कारण, मौसम खराब होने के कारण ये निर्णय लिया गया कि पीएम मोदी सड़क मार्ग से ही हुसैनीवाला तक का सफर तय करेंगे। सड़क मार्ग से पीएम मोदी हुसैनीवाला के लिए निकले। जब प्रधानमंत्री का काफिला एक फ्लाईओवर पर पहुंचा तो वहां पता चला कि कुछ प्रदर्शनकारियों ने रास्ता जाम करके रखा हुआ है और इस फ्लाईओवर पर लगभग 15 से 20 मिनट तक पीएम मोदी फंसे रहे। इस घटना के बाद पूरे देश में भूचाल आ गया। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इसे पीएम की सुरक्षा में बड़ी चूक करार दिया। केंद्रीय गृह मंत्रालय के मुताबिक सड़क मार्ग से ये यात्रा दो घंटे में तय होनी थी, जिसके लिए पंजाब के डीजीपी को जरूरी सुरक्षा प्रबंधन के निर्देश दिए गए थे। लेकिन पंजाब पुलिस और पंजाब सरकार बिल्कुल लापरवाह नजर आई। हुसैनीवाला से 30 किलोमीटर दूर पीएम मोदी का काफिला एक फ्लाईओवर पर फंसा रहा। वहीं कुछ कथित किसान विरोध प्रदर्शन करते हुए वहां तक आ पहुंचे और वही रूट को लेकर भी पंजाब सरकार ने कोई स्पष्ट निर्देश नहीं दिया था जिस रूट से पीएम मोदी जा रहे थे। उस रास्ते पर कुछ लोग जाम करके बैठे हुए थे, जबकि पंजाब की चन्नी सरकार को पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे और उनके कार्यक्रमों के विवरण से अवगत करा दिया गया था। एमएचए ने इसकी पुष्टि भी की। एमएचए के अनुसार ये पंजाब के पुलिस प्रशासन का काम था कि वो प्रबंधन के लिए जरूरी संसाधन की मांग करे और किसी आकस्मिक स्थिति के विषय में योजना तैयार करे।
गृह मंत्रालय ने यह भी बताया कि सड़क मार्ग पर सुरक्षा के लिए पंजाब सरकार ने जरूरी प्रबंध नहीं किए थे, अतिरिक्त बल तैनात नहीं किया गया था। एमएचए ने कहा कि सुरक्षा में इस बड़ी चूक के बाद निर्णय लिया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला वापस भटिंडा एयरपोर्ट पर जाएगा। सुरक्षा में इस गंभीर चूक के बाद पंजाब की राज्य सरकार से भी डिटेल में रिपोर्ट तलब की गई है। साथ ही राज्य सरकार को कहा गया है कि वो इस मामले में जिम्मेदारी तय करते हुए कार्रवाई करे। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी कहा कि हजारों करोड़ रुपयों की विकास परियोजनाओं की सौगात देने पंजाब पहुंचे पीएम मोदी के कार्यक्रम में बाधा पैदा किया जाना व्यथित करने वाला था।
कार्य समिति सदस्य हूँ। आज आपको एक अजीब चीज़ दिखा रहा हूँ। मेरी और प्रधानमंत्री जी की कार, देश के प्रथम प्रधान सेवक प्रधानमंत्री मोदी जी की कार सामने से मैं और वो एक ही रोड पे हैं। कितना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है और वो सामने 10 मिनट खड़ी रहने के बाद यू टर्न लेके वापस आ रही है। मतलब फिरोजपुर से 10 किलोमीटर पहले की ये वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जी का काफिला मतलब फंसा था और पुलिस उसको भी निकालने में नाकामयाब रही। और ये कितना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है पंजाब सरकार का, पंजाब पुलिस का। जिम्मेदार अधिकारियों पर तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए।
जेपी नड्डा ने आगे ये भी कहा कि इस तरह की ओछी मानसिकता को पंजाब के विकास के आड़े नहीं आने दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि पार्टी पंजाब के विकास के लिए लगातार प्रयास करती रहेगी। राज्य सरकार को पहले ही निर्देश दे दिया गया था कि वो लोगों को रैली में हिस्सा लेने से रोके। पुलिस के कारण बड़ी संख्या में बसें अटकी रहीं और प्रदर्शनकारियों के साथ वो मौन सहमति में थे। मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने फोन उठाने या फिर मामले का समाधान करने से इनकार कर दिया। पंजाब की कांग्रेस सरकार के इन हथकंडों से लोकतांत्रिक सिद्धांतों में विश्वास रखने वालों को ठेस पहुंचेगी। वहीं पीएम मोदी जब वापस भटिंडा एयरपोर्ट लौटे तो वहां के अधिकारियों से कहा कि अपने मुख्यमंत्री को मेरा शुक्रिया कहना कि मैं भटिंडा एयरपोर्ट तक जिंदा पहुंच सका। ये तो था घटनाक्रम। अब देखते हैं कि आखिर ऐसा क्यों और कैसे हुआ, इसमें सबसे बड़ी गलती किसकी है और फिर बताएंगे कि कांग्रेसी नेता के ट्वीट से क्या स्पष्ट संकेत मिल रहा है। सबसे पहले तो पंजाब पुलिस पर सवाल उठ रहे हैं कि पुलिस ने एसपीजी को कहा था कि ये सड़क मार्ग सुरक्षित है जिससे पीएम मोदी का काफिला जा रहा था, जबकि रास्ते में कथित किसान जाम करके विरोध प्रदर्शन के लिए बैठे थे। आखिर जब पीएम को हवाई मार्ग से जाना था और अचानक वो सड़क मार्ग से जाने लगे तो ये किसान कहां से आ गए, यानी उन्हें कैसे पता चला कि पीएम इस रूट से जाने वाले हैं। वहीं उस रास्ते को बाधा मुक्त क्यों नहीं कराया गया, उस रास्ते में अतिरिक्त सुरक्षा व्यवस्था की तैनाती क्यों नहीं की गई, जबकि पीएम के कार्यक्रम के लिए ये प्रोटोकॉल है। जवाब साफ है, आप खुद समझ सकते हैं। वहीं सबसे बड़ा सवाल ये है कि पीएम मोदी फ्लाईओवर पर फंसे हुए थे और सीएम चन्नी आराम से मौसम का आनंद लेते हुए सो रहे हैं।
जब उन्हें फोन किया गया तो उन्होंने फोन तक उठाना जरूरी नहीं समझा, जबकि किसी भी राज्य के सीएम की जिम्मेदारी है कि अगर उनके राज्यों में कहीं भी पीएम का कार्यक्रम है तो वहां की सुरक्षा और विधि व्यवस्था की पल-पल की सूचना उन्हें होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब बात करते हैं उस कांग्रेस नेता की जिन्होंने ऐसा ट्वीट किया कि मामले का पर्दाफाश ही हो गया। इस घटना के बाद एक तरफ जहां बीजेपी नेता पंजाब सरकार और कांग्रेस पर हमलावर दिखे, तो वहीं कांग्रेस के नेता इसका ठीकरा किसान, बीजेपी और पुलिस पर फोड़ते हुए नजर आए। तो एक कांग्रेसी नेता युवक कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी के एक ट्वीट ने न सिर्फ कांग्रेस बल्कि पंजाब की चन्नी सरकार भी संदेह के घेरे में आ गई है। श्रीनिवास ने ऐसा ट्वीट किया कि आप भी हैरान हो जाएंगे। मोदी जी हाउस द जोश। पंजाब कांग्रेस शासित राज्य में प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक के बाद कांग्रेस नेता के इस ट्वीट पर लोगों ने उन्हें आड़े हाथों ले लिया है। लोगों ने कहा है कि प्रधानमंत्री की जान के साथ खिलवाड़ करने वालों को शर्म आनी चाहिए। श्रीनिवास को लोगों को पाकिस्तान से मिला हुआ तक कह डाला। अनुराग दुबे नाम के एक यूजर ने बीवी श्रीनिवास को जवाब दिया, अब की बार बावन सीट भी नहीं मिलेंगी। लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी विदेश भाग गया, पंजाब के मुख्यमंत्री सुरक्षा नहीं दे पा रहे हैं, शर्म करो। प्रधानमंत्री की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, पाकिस्तान से मिले हुए हो, शर्म आनी चाहिए। सुनित नाम के एक यूजर ने लिखा है, तुम कांग्रेसी हो ही जन्मजात देशद्रोही, तुम्हारे लिए चाइना प्रिय है। आज तुम देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा से खिलवाड़ करवाते हो और पूछते हो how is the जोश। अभी चवालीस होना, चार भी नहीं बचेंगे, संसद में चार सीटें भी नहीं आने वाली। ऐसे ही how is the जोश बोलते रहो और देश के सुरक्षा से खिलवाड़ करते रहो। मुदित नाम के एक यूजर ने भी लिखा है, इसके बाद राजीव गांधी या इंदिरा गांधी को शहीद बोलने से पहले शर्म कर लेना। षड्यंत्रकारी कांग्रेस देश की दुश्मन है जो राजनीतिक फायदे के लिए किसी भी स्तर तक गिर सकती है। लाल बहादुर शास्त्री के साथ तुम लोग क्या कर चुके हो ये सबको पता है गद्दारों। एक और यूजर ने भी बीवी श्रीनिवास का एक फोटो पोस्ट किया जिसमें पुलिस ने उन्हें लाठियों से पीटा है। इस यूजर ने लिखा है, अपना बता जोश कैसा है। दीपक रोनियार नाम के एक यूजर ने लिखा है, तुम जैसे लोग बस ट्रोल करने में ही दिन भर लगे रहते हो, इसीलिए कांग्रेस का पतन होता चला जा रहा है। अब आपको सभी बात समझ में आ गई होगी कि ये एक सोची समझी चाल थी जिसका भंडाफोड़ कांग्रेस ने खुद ही कर दिया। वहीं अब इस मामले में कार्रवाई के नाम पर पंजाब की चन्नी सरकार ने जिले के एसएसपी हरमन हंस को सस्पेंड कर दिया है। लेकिन अब यहाँ सवाल कुछ और हैं। क्या यही घटना किसी कांग्रेसी पीएम के साथ होती तो यही कार्रवाई होती? क्या अभी तक चरणजीत सिंह चन्नी की कुर्सी बची रह सकती थी? क्या वो अभी तक सीएम बने रह पाते? तो जवाब होगा नहीं। पीएम तो छोड़िए, अगर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक हो गई होती तो अब तक सीएम की कुर्सी जा चुकी होती। लेकिन यहाँ तो महज खाना पूर्ति की जा रही है।
शुक्र है हमने एक और पीएम नहीं खोया और वे सुरक्षित लौट आए। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।